IPL 2022 के लिए घोषित हुआ Deepak Chahar का Replacement. इन गेंदबाजों में से कोई एक गेंदबाज ज्वाइन करेगा चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को। जानेंगे पूरी खबर, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको लगता है कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम आईपीएल 2022 में वापसी कर सकती है तो इस वीडियो को लाइक करना न भूलें। आईपीएल 2022 में अभी तक चेन्नई सुपर किंग्स का प्रदर्शन काफी निराशाजनक रहा है। चेन्नई सुपर किंग्स ने अभी तक खेले गए छह मुकाबलों में से सिर्फ एक ही मुकाबला जीता है, तो वहीं पांच मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। आईपीएल 2022 में चेन्नई सुपर किंग्स की गेंदबाजी काफी कमजोर नजर आ रही है। कहीं ना कहीं स्टार तेज गेंदबाज Deepak Chahar की कमी खल रही है। Deepak Chahar अब पूरे सीजन से बाहर हो चुके हैं और यहां पर सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है कि कौन सा वो गेंदबाज है जो चेन्नई सुपर किंग्स की टीम में Deepak Chahar की जगह टीम में शामिल होगा। यहां पर media reports में तीन गेंदबाजों के नाम लिए जा रहे हैं। पहला नाम है Mitchell Starc का। Mitchell Starc ऑस्ट्रेलिया के बेहतरीन तेज गेंदबाज हैं जो पिछले कई सीजन से आईपीएल में नहीं खेले हैं, लेकिन इस बार Chennai Super Kings Mitchell Starc के संपर्क में है। इस लिस्ट में दूसरा नाम है Sam Currun का। Sam Currun पिछले सीजन में चेन्नई का हिस्सा थे, लेकिन उन्होंने अपने आप को आईपीएल 2022 से बाहर कर लिया था। लेकिन अब media reports में दावा किया जा रहा है कि Chennai Super Kings Sam Curran को वापस लाने की कोशिश कर रही है। Sam Currun न सिर्फ गेंदबाजी करते हैं बल्कि निचले क्रम में बल्लेबाजी कर सकते हैं। यहाँ पर तीसरा नाम भारतीय तेज गेंदबाज Ishant Sharma का आ रहा है। Ishant Sharma मेगा ऑक्शन में शामिल थे, लेकिन उन्हें कोई भी खरीदार नहीं मिला था। Ishant Sharma Chennai Super Kings की टीम को ज्वाइन कर सकते हैं। आपके हिसाब से Deepak Chahar का Replacement कौन से गेंदबाज को होना चाहिए? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।